हेलो दोस्तों, नमस्कार। NiMi Technical Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं विजय सिंह, जो कि आईटीआई Electrician से संबंधित सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कराता हूं और इसके साथ साथ आईटीआई Electrician ट्रेड की भी बेहतरीन कंटेंट के साथ ट्रेड थ्योरी को कंप्लीट कराता हूं। तो दोस्तों, आज मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूं, खुद के लिए नहीं आपके लिए। मेरा एक वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला है। जी हाँ, मेरा एक वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला है। जिस तरह से आप अपने शरीर को प्रतिदिन स्नान कराते हैं, उसी तरह अपने दिमाग को भी प्रतिदिन स्नान कराइए, प्रतिदिन लगातार कंटिन्यूअस स्नान कराइए, प्रतिदिन सीखिए, तब जाके कुछ होने वाला है। मैं आपको सफलता दिलाने के लिए तैयार हूँ, बस आप एक सफल व्यक्ति बनने के लिए तैयार हो। मैं जब भी आपका कॉमेंट पढ़ता हूँ तो मैं कॉमेंट पढ़ते ही एक्साइटेड हो जाता हूँ, उत्साहित हो जाता हूँ। कोई कहता है सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कोई कहता है सर आप आईटीआई Electrician ट्रेड के अलावा कोई और भी ट्रेड कंप्लीट कराएंगे। मैं सब कुछ कंप्लीट कराऊंगा दोस्तों, बस आप इस चैनल से बने रहिए, पेशेंस रखिए और अपने अंदर के गट्स को खत्म मत होने दीजिए। तो दोस्तों, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आईटीआई Electrician के, चाहे आईटीआई का Electrician ट्रेड हो चाहे आईटीआई का फिटर ट्रेड हो, हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है, जो बिल्कुल इंटेलिजेंट है। इसमें से दस परसेंट ऐसे भी हैं जो बिल्कुल मीडियम लेवल के इंटेलिजेंट है। बाकी सत्तर परसेंट यानी कि सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट बिल्कुल वीक है, कमजोर है। तो इस वीडियो को उन सभी वीक, उन सभी कमजोर स्टूडेंट के पास पहुंचाइए, उन सभी कमजोर स्टूडेंट के पास सेंड कीजिए, ताकि वो भी इस वीडियो से, इस चैनल के माध्यम से ज्ञान ले सकें। अगर वो खड़े हो गए ना, इंसान विकलांग होता है मन से, शरीर से नहीं होता। अगर जो मन से विकलांग हो गया ना, समझ लीजिए वो परमानेंटली विकलांग हो गया। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए और ताकि लगातार मेरा वीडियो आपके घर तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं वायरिंग। हम पढ़ रहे हैं आईटीआई Electrician ट्रेड थ्योरी को। इसमें से हमने बहुत सारे चैप्टर कवर कर लिए हैं, बहुत सारे यूनिट को कवर कर लिया है, बेहतरीन कंटेंट के साथ कवर किया है। जो स्टूडेंट नहीं देखा होगा, मैं इस चैनल के प्लेलिस्ट पे पूरा वीडियो अवेलेबल है वहां पे। मैं, हम पढ़ रहे हैं आज वायरिंग को। वायरिंग का part number first, second, third और फोर्थ हमने कवर कर लिया है बहुत ही अच्छे तरह से। हम आज पढ़ेंगे पार्ट नंबर फिफ्थ को। इस पार्ट नंबर फिफ्थ में मैं आपको कुछ कमाल का चीज़ बताने वाला हूँ, बहुत ही अच्छा चीज़ बताने वाला हूँ। एक आईटीआई Electrician ट्रेड का अगर स्टूडेंट है तो उसको इस चीज़ को जानना अति आवश्यक होता है, उसको, उसके लिए इस वीडियो को देखना बहुत ही जरूरी है। तो आज मैं कुछ ऐसा चीज़ आपके लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ रहे हैं वायरिंग को और वायरिंग में हमारा चल रहा है सेशन नंबर फाइव। इस सेशन नंबर फाइव में हम पढ़ेंगे वायर के बारे में। किसके बारे में? वायर के बारे में। और इसके साथ हम वायरिंग कैसे करते हैं, वायरिंग कितने टाइप्स की होती है, मैं इसको पूरा आपको थ्योरेटिकल दिखाऊंगा। थ्योरेटिकल तो नॉलेज दूंगा ही दूंगा आपको, मैं इसको करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से वायरिंग करना है, हम एक लैंप को कितने जगह से कंट्रोल कर सकते हैं, कितने जगह से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, कितने टाइप्स के वायरिंग की जाती है, इन सभी चीज़ को मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको एसी और डीसी वायर के बारे में, इसकी कलर कोड के बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूं। तो चलिए अब स्टार्ट होते हैं।
हम सबसे पहले बात करेंगे डीसी के बारे में। आप सबको पता है डीसी और एसी हमारे पास केवल टू टाइप्स के ही सप्लाई होती हैं, एसी और डीसी। इसके अलावा कोई सप्लाई हमारे पास नहीं होती। तो हम सबसे पहले आया था इस दुनिया में, सबसे पहले किसका एक्सपेरिमेंट किया गया था, डीसी का। तो हम डीसी को ही सबसे पहले देखेंगे। डीसी, इसका नाम होता है डायरेक्ट करंट, इसका नाम होता है डायरेक्ट करंट। अब इस डायरेक्ट करंट के बारे में देखेंगे, हम पढ़ रहे हैं वायरिंग, तो वायरिंग के नजरिए से ही हम इस डीसी को, डीसी के बारे में बात करेंगे। तो देखिए डीसी का सिस्टम जो होता है, डीसी सिस्टम टू वायर का भी होता है और डीसी सिस्टम थ्री वायर का भी होता है। सबसे पहले देखते हैं डीसी सिस्टम टू वायर। आप अपना नोटबुक निकाल लीजिए और अपने नोट्स में नोट्स बनाते रहिए अपने नोटबुक में। DC system two wire, two wire में और डीसी सिस्टम थ्री वायर में। अब ये DC system two wire, DC system three wire क्या है, ये देखिए, ये डीसी सिस्टम यानी कि डीसी में केवल जब टू वायर हो तो उस वायर का colour coding क्या होता है, और डीसी सिस्टम में जब थ्री वायर हो तो उसमें colour coding क्या होता है। अब देखिए डीसी सिस्टम में टू वायर, एक वायर होगा प्लस का और एक वायर होगा माइनस का। अगर प्लस और माइनस है, ओनली, ओनली टू वायर है, प्लस और माइनस, पॉजिटिव और निगेटिव, तो ये पॉजिटिव हमेशा रेड कलर का होगा यानी कि लाल कलर का, और माइनस हमारा होगा ब्लैक कलर का यानी कि काला। ये तो हो गया टू वायर का colour coding. यदि डीसी सप्लाई टू वायर का है, ओनली वन टू वायर का, तो पॉजिटिव हमारा रेड कलर का होता है और निगेटिव, निगेटिव हमारा होता है ब्लैक कलर का। अब देखते हैं यही डीसी सिस्टम, लेकिन वायर की संख्या अधिक है, फेज की संख्या अधिक है, तीन वायर है, तो इसमें होगा हमारे पास प्लस, माइनस और अर्थिंग, ग्राउंड, प्लस और माइनस और ग्राउंड। इसमें देखते हैं कि हमारा colour coding क्या होता है। प्लस ये जो हमारा पॉजिटिव सिरा होता है यानी कि पॉजिटिव पॉइंट होता है, ये हमेशा रेड ही होगा, इसका कलर चेंज कभी नहीं होता है, ये हमेशा हमेशा रेड होगा। और इसमें जो माइनस का colour coding है ये बिल्कुल चेंज हो जाता है। हाँ बिल्कुल, इसमें देखिए टू wire system में माइनस वाली हमारे टर्न, माइनस वाली वायर ब्लैक की रहेगी, लेकिन यहाँ पे माइनस वाली वायर ब्लैक की नहीं ब्लू की होगी। किस कलर का होगा? ब्लू कलर का। यानी कि हम बात करें यहाँ लाल कलर, ब्लू यानी नीला, माइनस नीले कलर का होता है। जी हाँ, माइनस, ये जो हमारा माइनस वाली वायर होगी, निगेटिव वाली वायर ब्लू कलर की होगी और इसमें अर्थिंग होगी, अर्थिंग काला कलर की होगी। हो गया ना चेंज। तो डीसी सिस्टम के टू वायर में ये रहा, डीसी सिस्टम का थ्री वायर ये रहा। पूरा डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, बस आप पूरे वीडियो को, फुल वीडियो को देखिए स्टार्ट टू एंड, फिर देखते हैं कि क्या क्या मैं बताता हूं आपको। ये तो हो गया डीसी सिस्टम का टू वायर और डीसी सिस्टम का थ्री वायर। मैं आपको बता दूं, ये होता है अर्थिंग, ये होता है मेरा अर्थिंग। तो इसमें ये जो अर्थिंग होता है ना, अर्थिंग ओनली वन कलर का ही होता है। डीसी में अर्थिंग केवल एक ही कलर का होता है। अब हम बात करते हैं एसी सिस्टम की। एसी यानी अल्टरनेटिव करंट, अल्टरनेटिव करंट प्रत्यावर्ती धारा। अब इस एसी में देखते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे कि जिस तरह से डीसी सिस्टम का टू वायर है, इसी तरह से एसी सिस्टम का भी टू वायर होगा। AC system two wire, AC system में टू वायर, डीसी सिस्टम में जो वायर होती है उसको हम पॉजिटिव निगेटिव यानी कि प्लस और माइनस नाम देते हैं, लेकिन जो एसी सिस्टम का जो वायर होता है इसको हम फेज और न्यूट्रल नाम देते हैं। तो इसमें से फेज क्या होगा, फेज को हम पी से लिखते हैं तो मैं यहाँ पी लिख देता हूँ, न्यूट्रल को एन से लिखते हैं तो मैं यहाँ एन लिख देता हूँ। पी क्या होगा, फेज, फेज यानी लाल कलर का, फेज होता है एसी में रेड कलर का, लाल, और न्यूट्रल होता है ब्लैक, काला। अब आप तो कहेंगे डीसी और एसी में फर्क ही क्या है, तो रुक जाइए। एसी सिस्टम थ्री वायर, हमें हमारी सप्लाई, हमारी सिस्टम तो एसी है, लेकिन पहले टू वायर था, अब हो गया थ्री वायर। इस थ्री वायर में कौन कौन सी वायर होगी, इस थ्री वायर में होगा, एक होगा फेज, एक होगा न्यूट्रल और एक होगा अर्थिंग। अर्थिंग को हम ई से लिखते हैं। यहां पे फेज तो होगा हमारा रेड यानी कि लाल, न्यूट्रल होगा मेरा ब्लैक यानी कि काला, और अर्थिंग होता है ग्रीन यानी कि हरा। आपको डिफरेंस दिखने के लिए आप बस इस चीज को नोट कर लीजिए। यहां पे देखिए, यहां पे अगर सप्लाई एसी की है, सिस्टम यदि एसी की है तो अर्थिंग हमारा ग्रीन कलर का होगा, यदि सिस्टम डीसी का है तो अर्थिंग हमारा ब्लैक कलर का होगा। यदि सिस्टम डीसी का केवल टू वायर वाली है तो ब्लैक कलर का हमारा निगेटिव टर्मिनल होगा, निगेटिव वायर होगी। अगर डीसी सिस्टम हमारा थ्री वायर का है तो निगेटिव हमारा ब्लू कलर का होगा। इस चीज को आप अपने जहन में उतार लीजिए, नोट में उतार लीजिए, दिमाग में उतार लीजिए, रट लीजिए, कुछ करिए, बस आपको आना चाहिए।
ये तो हो गया। अब यहाँ पे मैंने बताया था कि डीसी सिस्टम में ये जो हमारा अर्थिंग होता है ओनली वन कलर का ही होता है, ओनली एक ही कलर का होता है। लेकिन ये जो हमारा एसी सिस्टम होता है, एसी सिस्टम में अर्थिंग दो कलर का होता है। कितने कलर का? दो कलर का होता है। अब दो कलर का कौन कौन सा होता है? पहला तो मैंने आपको बता दिया ग्रीन कलर का, यानी कि हरा कलर का। अब दूसरा कौन सा कलर होता है? दूसरा होता है येलो ग्रीन। दूसरा कौन सा होता है? Yellow green. चलिए मैं इसको रफ कर देता हूं, आप लोगों ने नोट कर लिया इसे? नोट करिए, करिए फटाफट नोट करिए बिल्कुल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं इसको रफ करता हूं। हम बात कर रहे थे अर्थिंग की, एसी सिस्टम की अर्थिंग, यानी कि एसी सिस्टम की अर्थिंग के बारे में हम देख रहे हैं। डीसी सिस्टम में अर्थिंग केवल एक ही प्रकार का होता है और उसका रंग होता है ब्लैक, लेकिन डीसी सॉरी एसी में अर्थिंग दो प्रकार का होता है, एक होता है ब्लैक, एक होता है येलो ग्रीन। पहला होता है अर्थिंग, पहला होता है अर्थिंग, अर्थिंग काला, और दूसरा होता है अर्थिंग पीला और सॉरी ये हरा होगा, मिस्टेक हो गया, पीला और हरा, यानी कि इसको हम बोल सकते हैं येलो ग्रीन, ये हो गया मेरा ग्रीन। तो अर्थिंग दो प्रकार का होता है, ऐसा क्यों रखा गया है? एसी सिस्टम में दो प्रकार के अर्थिंग की प्रायोरिटी क्यों दी गई है, आखिर ऐसा क्या रीजन है इसका? देखिए मैं रीजन समझाता हूं। ये क्या है? येलो ग्रीन। ये क्या है? Yellow green. यदि यदि हमारे पास कोई ऐसा केबल है एसी का, कोई ऐसा केबल है जिस जो फाइव कोर का है, फाइव कोर का ध्यान रखना, कितने कोर का? फाइव कोर का, एक दो तीन चार और पांच। पहला होगा मेरा फेज रेड कलर का, दूसरा होगा फेज येलो कलर का, और तीसरा होगा फेज ब्लू कलर का, और चौथा होगा फेज, चौथा न्यूट्रल होगा ब्लैक कलर का, और पांचवा होगा येलो ग्रीन अर्थिंग। इसको मैं बात करूं तो ये लाल हो गया, ये हो गया पीला, ये नीला, और ब्लैक होता है काला, येलो ग्रीन यह अर्थिंग की रंग है।
यानी कि पीला और हरा दोनों मिक्स। तो अब ऐसा क्यों, इस अर्थिंग, ये जो अर्थिंग है हमारा पीला और हरा यानी कि येलो ग्रीन अर्थिंग का उपयोग कहाँ हम करते हैं? हम करेंगे तो अर्थिंग के लिए ही, क्योंकि अर्थिंग वायर है, अर्थ वायर है, तो इसका उपयोग अर्थिंग के लिए ही किया जाएगा। लेकिन हम इसका उपयोग और कहाँ कर सकते हैं? यदि हमारे पास कोई ऐसा केबल है जिसकी फाइव कोर है, यानी कि पांच वायर है, पहला तीन उसमें फेज होंगे आर वाई बी और एक होगा न्यूट्रल, एक होगा अर्थिंग। तो उसमें अर्थिंग, ये ग्रीन वाली अर्थिंग नहीं होगी, ये ग्रीन वाली अर्थिंग नहीं होगी, उसमें येलो ग्रीन वाली अर्थिंग होगी। क्यों येलो ग्रीन वाली अर्थिंग होगी? क्यों? यदि मान लीजिए आर वाई बी तीनों फेज में से कोई एक फेज ब्रेक हो जाता है, कोई एक फेज ब्रेक हो जाता है, आप अंडरग्राउंड सिस्टम से ले गए हैं वायर, यदि कोई एक फेज ब्रेक हो जाता है तो क्या आप उस अंडरग्राउंड वायर को, अंडरग्राउंड केबल की का उखाड़ सकते हैं? सिर्फ एक केबल की वजह से क्या आप वायर पूरे केबल को चेंज कर सकते हैं? नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। तो उस सिचुएशन में क्या करते हैं, ये जो येलो, यहाँ पे देखिए येलो यानी कि येलो मतलब पीला होता है, और ये जो येलो है हमारा पीला कलर का, ये भी एक फेज का प्रकार है। येलो हमारा फेज का ही प्रकार होता है और इस अर्थिंग में भी येलो कलर है, यानी कि हम इसको अर्थिंग की जगह पे यहाँ पे उपयोग में ले सकते हैं फेज वायर के लिए। ठीक है, सबसे बड़ी महत्वता यही दी जाती है इस येलो अर्थिंग को, येलो ग्रीन अर्थिंग को। ठीक, इसलिए इसका उपयोग यहाँ पे किया जाता है, हमेशा ज्यादातर अंडरग्राउंड केबलों में यूज किया जाता है। तो ये हो गया मेरा येलो ग्रीन अर्थिंग की प्रायोरिटी। अब एसी सिस्टम का टू वायर, एसी सिस्टम का थ्री वायर, एसी सिस्टम का फोर वायर को देखते हैं। AC system four wire, AC system का फोर वायर में क्या होता है, एक होता है पहला वायर, दूसरा वायर, तीसरा वायर और चौथा वायर। पहला वायर होता है फेज का, वो होता है रेड लाल, और दूसरा होता है येलो यानी कि पीला कलर का, और तीसरा होता है ब्लू नीला कलर का, और येलो, ये फोर वायर, फोर वायर जो होता है ये न्यूट्रल का होता है, ब्लैक यानी कि काला। यदि एसी सिस्टम में केवल टू वायर है तो फेज और न्यूट्रल होगा, फेज रेड कलर का, न्यूट्रल ब्लैक कलर का। यदि एसी सिस्टम में थ्री वायर होगा तो उस थ्री वायर में से एक होगा फेज का जो होगा रेड कलर का, एक होगा न्यूट्रल का जो होगा ब्लैक कलर का, एक होगा हमारे पास अर्थिंग जो होगा ग्रीन कलर का। यदि एसी सिस्टम में फोर वायर है, यदि एसी सिस्टम में फोर वायर है तो फोर वायर में से तीन वायर होगा आपका फेज का, रेड येलो ब्लू, और एक वायर होगा अर्थिंग का, सॉरी न्यूट्रल का। इसमें अर्थिंग की वायर नहीं होगी। ठीक है, ये हो गया एसी की wire system.
चलिए यहां तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं, ये बहुत ही बेसिक जानकारियां हैं, आपको इतना जल्दी यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाला है ये चीज़। आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए, ठीक है, बहुत ही काम आने वाला है आपके। अगर एग्जाम की दृष्टि से आपको ऐसा लगता होगा कि एग्जाम में नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, हम हर चीज़ एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, हम आ-, सिर्फ एग्जाम के लिए आईटीआई नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हम, हमें कुछ नॉलेज चाहिए, हम नॉलेज के लिए कर रहे हैं। तो ये हो गया मेरा एसी सिस्टम और डीसी सिस्टम का वायर के बारे में डिटेल्स। अब मैं रेस वे वायरिंग के बारे में बताऊंगा आपको। रेस वे वायरिंग, जी हाँ, रेस वे वायरिंग। आप कहोगे ये रेस वे वायरिंग क्या है, बस देखते चलिए रेस वे वायरिंग क्या होता है। Race way wring, race way wring, इस वायरिंग की जो कलर कोड होती है, हम आज कलर कोड के बारे में बात करें तो मैं कलर कोड के ही बारे में बताऊंगा आपको। रेस वे वायरिंग की colour coding कैसे होती है, ये रेस वे वायरिंग में जितने भी वायर यूज किए जाते हैं इसकी colour coding क्या है, वोल्टेज क्या होती है इसकी। यदि रेस वे वायरिंग, ये एक वायरिंग है यानी कि एक परिपथ है, इस परिपथ में, इस परिपथ में यदि 120 से 208 वोल्ट, इस रेस वे वायरिंग परिपथ में यदि 120 से 208 वोल्ट की सप्लाई जा रही है तो थ्री फेज wire system का colour coding क्या होगा। Three phase wire, three phase, phase कितना होगा तीन, तो फेज को हम एल से डिनोट करते हैं, तो क्या हो जाएगा L one, L two, L three, यानी कि तीन फेज है। फेज को हम एल से संकेत करते हैं तो L first, L two, L three, और एक होगा हमारा न्यूट्रल। यहां पे हमने देखा था एसी सिस्टम में यदि थ्री फेज की वायर है तो वहां पे हम आर वाई बी दे देते हैं, लेकिन हम यहां क्या देते हैं देखते हैं। यहां पे होगा मेरा ब्लैक, ये होता है रेड, ये होता है ब्लू, व्हाइट। अगर मैं हिंदी में लिखूं तो काला, लाल, नीला और ये सफेद। जी हाँ बिल्कुल, यदि रेस वे वायरिंग में जो रेस वे वायरिंग का जो परिपथ होगा, आप कोई चीज की वायरिंग करेंगे तो एक परिपथ ही तो बनाएंगे, उस परिपथ में जो सप्लाई वोल्टेज होगा वो सप्लाई वोल्टेज यदि 120 से लेकर 208, अ, वोल्ट के बीच है तो हमारे पास यदि थ्री फेज की वायर है, थ्री फेज वायर और एक न्यूट्रल की वायर है, यानी कि टोटल चार वायर है, तो वहां पे फेज का क्रम कौन सा होगा, फेज का क्रम भी देख लीजिए और फेज का colour coding. पहला फेज हमारा ब्लैक होगा, दूसरा फेज रेड कलर का होगा और तीसरा फेज ब्लू कलर का होगा। इसमें आर वाई बी का कोई सीक्वेंस नहीं चलता है और न्यूट्रल हमारा व्हाइट कलर का होगा। आप बोलोगे न्यूट्रल तो ब्लैक हमने देखा है, लेकिन रेस वे वायरिंग में न्यूट्रल व्हाइट कलर का होगा है, न्यूट्रल ब्लैक कलर का नहीं होता। ये तो हो गया हमारा 120 से 208 वोल्ट की वोल्टेज वाली सर्किट। अब हम बात करते हैं 277 से 480। यदि 277 से 480, जी हाँ, अब आप कहेंगे कि 415 वोल्ट से तो three phase volt, three phase supply में कोई वोल्टेज ही नहीं होती। जी हाँ, इसका कुछ टॉलरेंस भी होता है और कितना टॉलरेंस होता है वो 5% का टॉलरेंस होता है प्लस माइनस करके, इसलिए ये थोड़ा बहुत बढ़ जाता है। ठीक है, हम बात कर रहे हैं रेस वे वायरिंग में यदि सप्लाई वोल्टेज 277 से 480 बी, 480 वोल्ट रहता है तो इसमें जो फेज होगा, इसमें जो फेज होगा थ्री फेज और एक न्यूट्रल की वायर, उसकी colour coding क्या होगी? फेज तो थ्री होगा, देखिए फेज होता है सिंगल या फिर फेज होता है थ्री, फिर फेज होता है सिक्स, यानी फेज की संख्या होगा तो एक होगा या फिर तीन होगा या फिर छह होगा, दो नहीं होता और चार नहीं होता। अगर चार वायर है तो उसमें से एक वायर न्यूट्रल का होगा, तो इसमें भी तीन फेज है तो इसमें भी तीन फेज ही होगा, L one, L two, L three और यहाँ न्यूट्रल। अब इसमें, अब इसमें हम कौन-कौन सी colour coding वाली वायर डालेंगे, कौन-कौन सी colour coding वाली वायर का यूज करेंगे, ठीक है, इस चीज को हम देखते हैं। सबसे पहला होता है ब्राउन, फिर होता है ऑरेंज, ब्राउन, ऑरेंज और ब्लैक। कौन सा होता है? ब्राउन, ऑरेंज और ब्लैक, सॉरी येलो होता है, बी ओ वाई येलो। देखिए, और यहां पे न्यूट्रल कौन सा कलर का होता है? न्यूट्रल यहां ग्रे कलर का होता है। अगर मैं हिंदी में बात करूं तो भूरा, भूरा कलर का, ऑरेंज यानी नारंगी, संतरा कलर का, येलो यानी पीला कलर, ग्रे यानी धूसर। जी, अब देखिए इसका ना आपको याद करने का एक ट्रिक बताता हूं, आपको याद करने का एक ट्रिक बताता हूं। अगर आपसे पूछा जाए एक सौ रेस वे, रेस वे वायरिंग में परि, रेस वे वायरिंग की परिपथ में यदि सप्लाई वोल्टेज 120 वोल्ट से 208 वोल्टेज है तो उसमें जो वायर की colour coding होगी वो कौन सा colour coding होगा, तो आपको ध्यान में रखना है।
बी आर बी डब्ल्यू। आप इसको कैसे ध्यान में रख सकते हैं? आप इसको जिस तरह से आपको समझ में आए ना, जिस वर्ड को आप पहले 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 ले सकते हैं। ये जो हमारा बी आर बी, मैं तो इसी तरह ध्यान में रखा हूं कि बी आर बी और न्यूट्रल व्हाइट, बस सिंपल सी बात है, बी आर बी है ना अपने आर बी सिंह, तो बस बी आर बी उन्हीं के नाम पे रख लीजिए याद। और ये जो 277 से 480 वोल्ट है, ये तो बॉय, बी ओ वाई, बॉय, आप एक खुद बॉय हैं, अ-, अगर आप गर्ल्स भी होंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बॉय का नाम लेने से कोई वो नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको बॉय से याद रख सकते हैं, बस आप न्यूट्रल याद रखना होगा। क्या न्यूट्रल? न्यूट्रल यदि 208 वोल्ट है तो व्हाइट होगा और 280 वोल्ट है तो ग्रे कलर का होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, आप इसको नोट कर लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल भी देरी मत करिए, या फिर आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इसमें जो, इसमें जो, अ, अर्थिंग की वायर होती है, रेस वे में भी अर्थिंग की वायर, अर्थिंग की वायर हर जगह कंपलसरी होता है। अर्थिंग को हम यूज क्यों करते हैं? देखिए, मानव, मानव की जीवन से बढ़ के कुछ भी चीज नहीं है इस दुनिया में। वह मानव जीवन की सुरक्षा करना, हमें उसका पालन करना बहुत ही आवश्यक है। यदि मानव ही नहीं रहा तो इस वायरिंग को करेगा कौन, फैक्ट्री को चला, चलाएगा कौन, देश दुनिया को चलाएगा कौन, ठीक है। तो हम इन्हीं सभी चीजों को ध्यान में रख के हम अर्थिंग का, अर्थिंग को यूज में लेते हैं। तो अर्थिंग यही हमें प्रोवाइड कराता है, सेफ्टी प्रोवाइड करता है, ठीक। तो इसमें अर्थिंग किस कलर का होगा? इसमें अर्थिंग होगा हमारा ग्रीन कलर का, ग्रीन यानी हरा कलर का। इसमें हरा कलर का अर्थिंग होगा और इसको हम बेयर कंडक्टर भी बोलते हैं। क्या? Bare conductor. अब आप बोलेंगे बेयर कंडक्टर क्या होता है? ये बना होता है जीआई का, यानी कि गैल्वेनाइज्ड आयरन। जिस वायर के ऊपर कोई इंसुलेशन नहीं चढ़ा होता है उसे हम बेयर कंडक्टर बोलते हैं। सिंपल सी बात है, जिस वायर के ऊपर इंसुलेशन नहीं चढ़ा होता है उसे हम बेयर कंडक्टर बोला, बोलते हैं। और इसमें दे, अब देखिए आपको मैं एक सीक्वेंस वाइज से ध्यान दिलाता हूं। यदि डीसी सप्लाई सिस्टम है, यदि डीसी सप्लाई सिस्टम है वहां पे अर्थिंग ब्लैक कलर का होता है, ठीक। यदि हमारा AC system, AC supply system की 4 wire system है, वहां पे हमारा अर्थिंग होता है येलो ग्रीन। यदि एसी सिस्टम की 3 वायर है तो वहां पे सिर्फ ग्रीन कलर का अर्थिंग होता है, और रेस वे वायरिंग का जो अर्थिंग होता है वो ग्रीन कलर का होता है। बस आप इसको ध्यान करिए, ध्यान में रख लीजिए, याद कर लीजिए, जहन में उतार लीजिए, ठीक। ये हो गया हमारा, ये तो हो गया मेरा AC-DC wire system का वायर कलर कोड। ये सभी फेज तार हैं। देखिए फेज तार को और क्या-क्या बोलते हैं। चलिए हो गया, मैं इसको अब रफ करता हूं, मिटा देता हूं।
जैसे ही आपको थोड़ा सा मौका मिले आप तुरंत इस वीडियो को शेयर करते रहिए। उन सभी कमजोर स्टूडेंट के पास इस वीडियो को पहुंचाइए जिन्हें लगता है Electrician थ्योरी मेरे बस की नहीं है। अगर वो स्टूडेंट खड़ा हो गया ना तो समझिए कुछ भी हो सकता है। चलिए, हम बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे फेज तार की। फेज तार, ये फेज तार क्या होता है, ठीक है, फेज तार। और फेज तार का नाम कितने नाम होते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि इस फेज तार के बारे में ही पूछता है लेकिन इसका नाम चेंज कर देता है, जिससे जो स्टूडेंट जिसे नहीं पता होता है ना, जिसे केवल फेज तार के बारे में ही पता है, होता है, वो क्या करता है, वो कंफ्यूज होता है, वो सोचता है कि ये पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन में है क्या, कुछ समझ में नहीं आता। तो फिर फेज तार को हम लाइव तार भी बोलते हैं, लाइव तार, सजीव तार, हॉट वायर यानी कि गर्म तार, जीवित तार। तो देख लीजिए इतने सारे नाम होते हैं इस फेज वायर के। गर्म तार, अगर आपको हॉट वायर पूछ दिया तो आपको बिल्कुल भी परेशान, बिल्कुल भी घबराने की दिक्कत नहीं है। बस आप इस फेज तार को याद रखिए। इस फेज तार के ये सारे नाम है, वन टू थ्री और फोर, यानी कि चार प्रकार के इसके नाम है। ठीक, आपके एग्जाम में कुछ भी उठ के आ सकता है, इन सभी का मतलब तो फेज तार ही होता है ना। तो चलिए, ये हो गया हमारा फेज तार का कॉन्सेप्ट। चलिए ठीक है, यहां तक तो हो गया। अब हम पढ़ेंगे वायरिंग के बारे में। किसके बारे में? वायरिंग के बारे में। मैं आपको बताऊंगा वायरिंग क्या होता है, वायरिंग कैसे करते हैं। ज-, मैंने जैसे कि आप मेरा पहला फर्स्ट वीडियो देखेंगे तो वायरिंग के बारे में इतने ढेर सारे नॉलेज दिया हूँ, इतना डेफिनेशन इतना बेहतरीन तरीके से समझाया हूँ, इतना बेहतर तरीके से बताया हूँ आपको, आप वहां जाके भी देख सकते हैं। ठीक है, अब हम वायरिंग के सिस्टम को पढ़ेंगे। हमने वायर के सिस्टम को पढ़ रहा था, वायर के सिस्टम मतलब कि AC-DC का सिस्टम, और उस सिस्टम में कितने वायर होते हैं और उस सिस्टम में जितने भी वायर होते हैं उनका colour coding क्या होता है। ठीक, तो ये हो गया हमारा AC-DC का सिस्टम। अब हम पढ़ेंगे wiring system. Wiring system, wiring क्या होता है? किसी भवन, कार्यशाला, औद्योगिक स्थानों पर वैद्युतिक उपकरण को प्रयोग करने के लिए, उनको चलाने के लिए एक हमें सप्लाई की जरूरत पड़ती है, एक नेटवर्क की जरूरत पड़ती है। उसी नेटवर्क को हम बोलते हैं वायरिंग, परिपथ। सिंपल सी बात है, इसमें कोई साइंटिफिक फार्मूला लगाना नहीं है। ठीक, तो wiring system हो गया हमारा। इस wiring system सबसे पहले हम देखेंगे कि गोडाउन की वायरिंग, हम गोडाउन की वायरिंग करते हैं। जी हाँ, गोडाउन की वायरिंग। गोडाउन क्या होता है कि बहुत लंबा एक भवन होता है, बहुत लंबा एक घर होता है जिसमें मनुष्य तो नहीं रहता, जिसमें कोई किसी हम अपने वस्तु को, किसी सामान को वहां पे स्टोर करके रखते हैं। हाँ, तो गोडाउन में हम वायरिंग कैसे करते हैं? गोडाउन की वायरिंग ऐसी होनी चाहिए कि अगर हम गोडाउन के फर्स्ट कमरे में गए, गोडाउन के फर्स्ट कमरे में गए और पहले वाले कमरे से ही हमें सेकेंड वाले कमरे का लैंप को ऑन करना है, तो हमें हमें किस तरह की वायरिंग करना चाहिए, कैसे वायरिंग करना चाहिए? तो सबसे पहले देखते हैं godaun wiring. Godown wiring, ये godaun wiring क्या होता है, इसका इस वायरिंग में हम कौन-कौन से स्विच यूज करते हैं, ठीक है। तो इस godaun wiring में देखिए, इसमें क्या होता है कि जितने लैंप होते हैं इस सर्किट में, हम यहाँ वायरिंग एक सर्किट बनाएंगे तो इस सर्किट में जितने लैंप लगाएंगे ना उतने ही स्विच लगाने की जरूरत होती है, जितने लैंप उतने स्विच। यानी कि मैं ये भी लिख सकता हूं लैंप बराबर स्विच, यानी कि जितने लैंप होंगे उतने ही स्विच होंगे। यदि लैंप चार है तो स्विच चार है, ठीक है ना। बस आपको एक ध्यान, ध्यान में ये रखना है कि यदि लैंप चार है तो स्विच तो चार होगा, लेकिन स्विच सबसे पहला वाला स्विच वन वे स्विच होगा, बाकी तीनों स्विच टू वे स्विच होंगे। तो अब इसकी वायरिंग करके देख लेते हैं, इसकी वायरिंग कैसे करना है। मान लीजिए कि मैं एक गोडाउन की वायरिंग कर रहा हूं, मुझे चार लैंप लगाना है, तो चार लैंप मैं पहले लगाता हूं। पहला लैंप हो गया, दूसरा लैंप हो गया, तीसरा हो गया और ये हो गया चौथा। अब मैं इसको नाम दे देता हूं lamp, lamp number first, lamp number second, lamp number third और लैंप नंबर फोर्थ। अब इसकी वायरिंग कैसे करना है, मैं, मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हमें वन वे स्विच का यूज करना है, तो हम यहाँ पे वन वे स्विच को लगाएंगे। इसके बाद मैंने बताया था कि जितना भी स्विच होगा, जितना भी स्विच होगा सभी स्विच को हम, जितना भी स्विच होगा, अब, अब कितना स्विच होगा, एक तो लग गया, टोटल चार लगाना है तो तीन हम टू वे स्विच लगाएंगे। तो पहला स्विच हमारा यहां रहेगा टू वे का। वन वे स्विच में केवल टू टर्मिनल्स होता है, टू वे स्विच में तीन टर्मिनल्स होता है। तो ये तीन टर्मिनल, टर्मिनल फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड। इसमें क्या होता है, इस टू वे स्विच के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। टू वे स्विच में दो पोजीशन होता है, दो पोजीशन। एक पोजीशन यदि ऑफ है तो दूसरा ऑन रहेगा, यदि एक ऑन है तो दूसरा कभी ऑन नहीं हो सकता। तो हम इसको ऑन रखते हैं अभी, ये हमारा ऑफ है। जो ऑफ होता है उसको हम एनओ बोलते हैं, जो ऑन होता है उसको एनसी बोलते हैं। NO four, NO four normally open, सामान्य खुला।
नॉर्मली ओपन। और इस एनसी फॉर क्या होता है, एनसी का मतलब होता है सामान्य बंद, नॉर्मली क्लोज, नॉर्मली क्लोज्ड, ठीक है। यदि टू वे स्विच का एक टर्मिनल, टू वे स्विच का यदि एक पोजीशन, इसमें दो स्थिति होता है, यदि एक पोजीशन हमारा ऑन है तो दूसरा ऑन नहीं हो सकता किसी भी हालत में, ठीक है। तो ये अभी हमारा ये पहले वाला ऑन है, ठीक, हम सप्लाई यहां से दे दिए इसको। अब हमें कितने स्विच लगाने की जरूरत है, टू वे स्विच तीन, तो पहला हो गया मेरा यहां और दूसरा मैं यहां लगा देता हूं, इसको भी इस पोजीशन को ऑन रख देता हूं, इसको ऑफ रखता हूं, दो हो गया, एक मेरा यहां रहेगा, इस पोजीशन को ऑन, इसको ऑफ। अब हमें वायरिंग कैसे करना है, देखिए जो पोजीशन टू वे स्विच का जो पोजीशन ऑफ रहेगा उसको हम अगले वाले टू वे स्विच को देंगे। इस पो-, ये पोजीशन देखिए ऑफ है, अगले वाले टू वे स्विच को दे दिए, सप्लाई यहाँ चली गई, फिर ये ऑफ है इसको दे दिए, यहाँ चली गई, ठीक है। अब देखते हैं, अब मैं इसमें से न्यूट्रल किसको बोलूंगा और फेज किसको बोलूंगा, न्यूट्रल किसको बोलूंगा और फेज किसको बोलूंगा। ये हो गया पहला टू वे स्विच, दूसरा टू वे स्विच, ये तीसरा टू वे स्विच, ठीक है, ये वन वे स्विच, ये वन वे स्विच हो गया, ठीक है। तो अब मैं इसको फेज, फेज वायर किसको बोलूं और न्यूट्रल वायर किसको बोलूं, आप सबको पता है, चाहे, चाहे वो स्विच हो चाहे वो फ्यूज हो, वो हमेशा फेज वायर में ही जुड़ता है। तो ये स्विच फेज वायर में, तो मैं इसको क्या नाम दूंगा, फेज पी, चलिए फेज लिख देता हूं, और इसको मैं न्यूट्रल वायर दे, नाम दे देता हूं, न्यूट्रल एन। अब एक लैंप को ग्लो होने के लिए, एक लैंप को ऑन होने के लिए फेज और न्यूट्रल दोनों की जरूरत होती है। न्यूट्रल तो लैंप को डायरेक्ट मिल गया, अब फेज कैसे मिलेगा? सबसे पहले न्यूट्रल की बात करते हैं। ये जो न्यूट्रल होती है, ये न्यूट्रल क्या करती है कि न्यूट्रल हमेशा लूप होता है। यदि आप 50 लैंप लगाते हैं और न्यूट्रल की वायर केवल एक डायरेक्ट गई होती है तो आप उस न्यूट्रल वायर को ही लूप कर दोगे आपस में। तो इसको मैंने लूप कर दिया। मान लीजिए कि ये हो गया न्यूट्रल का, ये हो गया फेज का, ये न्यूट्रल, ये फेस, ये न्यूट्रल, ये फेस और ये न्यूट्रल, ये फेस। यानी कि एक लैंप में दो पॉइंट होते हैं, कोई भी लैंप हो दो पॉइंट होंगे उसमें, और उसमें से एक फेज का एक न्यूट्रल का होता है। तो न्यूट्रल को हम आपस में शॉर्ट कर देते हैं, ऐसे शॉर्ट कर दिया मैंने, फिर इसको शॉर्ट कर दिया मैंने, फिर इसको शॉर्ट कर दिया। अब फेज कैसे देंगे, एक मैं यहां से ये जो एनसी है इसको दे दूंगा यहां, अब देखिए क्या होता है, ये है मेरा गोडाउन, ये क्या है मेरा गोडाउन। मैं इसमें एंट्री यहाँ से किया, एंट्री यहाँ से किया, वन वे स्विच मिला, इस वन वे स्विच को मैंने ऑन कर दिया। सप्लाई कहाँ चली गई, यहाँ मान लीजिए कि 230 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, सप्लाई मेरी यहाँ चली गई टू वे स्विच में। टू वे स्विच का एक पोजीशन देखिए ऑन है, ये यहाँ से होता हुआ धारा कहाँ चला जाएगा, लैंप में। लैंप के फेज वाले पॉइंट पे न्यूट्रल यहाँ से मिल रहा है, फेज यहाँ से मिल रहा है, लैंप हमारा जलने लगेगा, लैंप हमारा जलने लगा। अभी अब हम यहाँ पे पहुंचे हैं, कहाँ पे, यहाँ पे हम पहुंच गए हैं। अब हमें आगे चलना है, हम यहाँ चले, हम यहाँ चले। अब क्या करना है, हमें आगे चलना है, लेकिन आगे अंधेरा है, हम यहीं से लैंप को ऑन करेंगे। अब क्या करेंगे, अब हम इसको ऑन करेंगे, इस पोजीशन को, अब इसको ऑफ कर देंगे, ये वाली लैंप हमारी ऑफ हो जाएगी। सप्लाई यहाँ आ गई, यहाँ से होते हुए इस पोजीशन पे आई, और ये हम इसको यहाँ पे वायरिंग कर, वायरिंग ये पहले से ही वायरिंग किया हुआ है। हम अब यहाँ पे आ गए, हम यहाँ पे आके खड़े हो गए। अब देखिए ये लैंप जलने लगा, हमने यहाँ से स्विच दबाया, ये लैंप ग्लो हो गया, ये लैंप हमारा जलने लगा, ठीक। अब ये लैंप जलने लगा, हम ये लैंप जलने लगा, यहाँ पे प्रकाश हुआ, तब हम चल के यहाँ पे आए, ठीक। अब हम इसको, हमें आगे और चलना है तो हमें इसको अब ऑफ करना होगा, तो हम इसको ऑफ कर देंगे, ये वाले स्थिति को ऑन कर देंगे। अब यहीं हम खड़े हैं तभी ये वाली लैंप हमारी जलने लगेगी, क्योंकि इसका वायरिंग ही इस तरह से किया हुआ है, ठीक है। अब हम यहाँ से चल के कहाँ चले, यहाँ से चल के हम रूम नंबर फोर्थ में आ गए। रूम नंबर फोर्थ में इसी तरह हमें आगे चलते जाना है, लैंप को बुझाते जाना है पीछे वाले, और आगे वाले लैंप को जलाते जाना है। तो हम यहाँ चले गए। अब यहाँ पे लैंप ऑन है, लैंप यहाँ क्या हो गया, ऑन हो गया। अब ये सारे लैंप बुझ जाते हैं, क्योंकि जैसे ही हमने स्विच को ऑफ किया लैंप हमारे सारे बुझने लगे। तो इस तरह से मैं भी बुझा देता हूँ, नहीं तो आप कहेंगे ना लैंप तो जल ही रहा है, फोकट का बिजली का बिल आएगा, ठीक है। चलिए ये वाला लैंप हमारा ग्लो हो गया, हम यहाँ पहुंच गए। अब हम चाहते हैं कि और आगे बढ़ना है हमें, हम गोडाउन में कोई सामान देखने जा रहे हैं या फिर सामान निकालने जा रहे हैं या फिर किसी कस्टमर को दिखाने जा रहे हैं, तो हम और हमें आगे एंट्री करना है, तो हम रूम नंबर फोर्थ में जाएंगे। तो रूम नंबर फोर्थ अभी अंधेरा है, हम यहीं से इसको ऑन करेंगे, रूम नंबर थ्री से ही इसको ऑन करेंगे। यहाँ से ऑन कर दिए, इसको ऑफ कर दिए, इसको ऑफ करते ही ये लैंप बुझ जाएगा और यहाँ से वायरिंग किया हुआ है इसकी। अब ये वाली लैंप हमारी जलने लगेगी कुछ इस तरह से। तो ये होता है गोडाउन का वायरिंग, ये होता है पूरा godaun wiring. हम आगे बढ़ते जाते हैं, लैंप आगे वाले लैंप को ऑन करते जाते हैं और पीछे वाले लैंप को ऑफ करते जाते हैं, यानी कि पीछे वाला लैंप हमारा बंद होता जाएगा और आगे वाला लैंप हमारा ऑन होता जाएगा, क्योंकि हमें पीछे नहीं जाना है, हमें पीछे से क्या मतलब है, पीछे जाने से हमें आगे बढ़ना है। तो जब भी हम आगे बढ़ेंगे तो हमारा आगे का लैंप ऑन होना चाहिए, प्रकाश होना चाहिए, तब तो हम आगे बढ़ेंगे, नहीं गोडाउन में इतना अंधेरा होता है। तो ये होता है पूरा गोडाउन की वायरिंग। इसमें से आपको एग्जाम की दृष्टि से क्या इंपॉर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टि से यही इंपॉर्टेंट है कि ये कि कितने लैंप संयोजित किए जाते हैं, ये पूछता है कि जितने लैंप उतने switch, first switch two way का, वन वे का, बाकी सभी स्विच टू वे का। इसलिए मैंने यहां पे लिख दिया लैंप बराबर स्विच। आप इस चीज को नोट कर लीजिए। तो दोस्तों ये हो गया गोडाउन की वायरिंग। अब हम देखेंगे कि एक लैंप को तीन जगह से कंट्रोल करेंगे। जी हाँ, एक लैंप को तीन जगह से कंट्रोल करेंगे और वो कैसे करेंगे, आप इसको, इस डायग्राम को फटाफट बना लीजिए, इसके बाद आगे बात करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, ठीक है ना। चलिए मैं साइड हो जा रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब देखते हैं आगे। अब हम देखेंगे एक लैंप को तीन जगह से नियंत्रित करना। एक लैंप को तीन स्थान से नियंत्रित करना है। नियंत्रित करना यानी कि कंट्रोल करना, दोनों बात एक ही है। ये हो गया, एक ही लैंप है, लैंप एक ही है, उसको हम तीन जगह से कंट्रोल करेंगे। कितने जगह से? ती-, तीन जगह से। तो इसके लिए हमें किस किस स्विच की जरूरत होगी? इसके लिए हमें इंटरमीडिएट स्विच की जरूरत होगी। किसकी? इंटरमीडिएट स्विच की। अब देखिए इंटरमीडिएट स्विच कैसा होता है? इंटरमीडिएट स्विच में चार पॉइंट होते हैं, टोटल चार पॉइंट होते हैं, और ये कुछ इस तरह से इंटरमीडिएट स्विच का सिंबल होता है। और ये इसकी स्थिति यानी कि इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन तीन तरह से होता है। पोजीशन तीन तरह से होता है, कैसे कैसे? सबसे पहला क्रॉस, क्रॉस स्थिति। क्रॉस स्थिति में यही होता है, चार टर्मिनल हो गए और एक को आपस में शॉर्ट कर दिए दोनों का, और यहां से हमने ले लिया आउटपुट, ठीक। तो क्रॉस स्थिति। दूसरा स्थिति है हॉरिजॉन्टल, यानी कि हम क्षैतिज बोले इसको तो सही रहेगा। पहले क्षैतिज के बारे में बात करते हैं। क्षैतिज स्थिति, क्षैतिज स्थिति यानी कि हॉरिजॉन्टल पोजीशन। इस हॉरिजॉन्टल पोजीशन में कैसे होता है, चार टर्मिनल तो होगा ही होगा, ये आपस में शॉर्ट कर दिए, यहां से ले लिए आउटपुट, इसी तरह से होता है। ये हो गया। अब एक और स्थिति होता है, तीसरा स्थिति क्या होता है, वर्टिकल, यानी कि ऊर्ध्वाधर।
वर्टिकल पोजीशन, इस वर्टिकल पोजीशन में क्या होता है, होगा तो इसमें भी चार टर्मिनल, लेकिन ये इस तरह से शॉर्ट होगा। यहां से हम आउटपुट ले लेंगे कुछ इस तरह से। तो ये इंटरमीडिएट स्विच की पोजीशन कितनी होती है, तीन पोजीशन होती है। ये एग्जाम में आया था, ये मैंने देखा था 2015 के एग्जाम में भी आया था, जिस टाइम पे मैं कंप्लीट कर रहा था आईटीआई, और ये 2018 में भी आया था। अब देखिए बार बार ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये जो हमारा इंटरमीडिएट स्विच होता है, इंटरमीडिएट स्विच की पोजीशन कितने टाइप्स की होती है, तो आप तीन टाइप्स के नाम भी, ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज और क्रॉस स्थिति। ठीक है, चलिए यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये अभी यूज में आएगा, इसीलिए मैंने सोचा कि आपको पहले ही बता दूं। तो यदि हमें एक लैंप को तीन जगह से कंट्रोल करना है, तीन जगह से कंट्रोल करने के लिए हमें कितने स्विच की जरूरत पड़ेगी, तो इसमें तीन जगह से कंट्रोल करना है तो तीन ही स्विच की जरूरत पड़ेगी। लेकिन वो स्विच कौन कौन सा होगा, इसमें वन वे स्विच का कोई यूज नहीं होगा, इसमें only one two way switch का यूज होगा और एक इंटरमीडिएट स्विच का होगा। मेरी बात को ध्यान से सुनना, स्टार्ट में और एंड में टू वे स्विच होगा, यानी कि शुरुआत में और अंतिम में टू वे स्विच होगा और बीच में इंटरमीडिएट स्विच होगा। चलिए दिखाता हूं। एक लैंप है हमारे पास, लैंप, इस लैंप को हमें ऑन करना है और ऑफ करना है, ऑन ऑफ तीन जगह से करना है, तो हम कैसे करेंगे। ये हो गया मेरा न्यूट्रल की वायर, ये हो गया मेरा न्यूट्रल की। मैंने आपको बताया था कि प्रारंभ में और अंतिम में टू वे स्विच होगा, तो यहां प्रारंभ और अंतिम में टू वे स्विच में तीन टर्मिनल और दो स्थिति होता है। तो पहले वाले स्थिति को ऑन कर दिया, ये हो गया मेरा फेज और ये हो गया स्टार्टिंग का। अब रनिंग का देखते हैं, सॉरी इंड का, ये हो गया मेरा टू वे स्विच, यानी कि दो टू वे स्विच हो गया मेरा। इस दो टू वे स्विच के बीच में एक इंटरमीडिएट स्विच होगा। इंटरमीडिएट स्विच के चार चार टर्मिनल होते हैं और ये इसका सिंबल हो गया। ठीक है, तो अभी हम क्या कर रहे हैं, वायरिंग करना भी सीख रहे हैं कि वायरिंग कैसे कैसे किया जाता है। आपको नहीं पता होता ना कि एक ही लैंप को हम तीन जगह से कैसे कैसे कंट्रोल करेंगे। तो ये देखिए, इंटरमीडिएट स्विच जब लेंगे, आपको इंटरमीडिएट स्विच जब आप मार्केट से उठाएंगे तो उसमें भी चार पोजीशन होगा, सॉरी चार प्रकार का टर्मिनल, चार टर्मिनल होगा और टू वे स्विच में तीन टर्मिनल होगा। ठीक है, तो आप इसको ध्यान में रखिए। आप यहां से यहां से देख के, जहां जैसे मैं बता रहा हूं इस तरह से आप वायरिंग भी कर सकते हैं, प्रैक्टिकली वायरिंग कर सकते हैं। ठीक, अब देखिए हम इसको जोड़ देते हैं, सिंपल सी बात है।
कुछ इस तरह से। अब ये हो गया मेरा फेज, यहां से मैंने जोड़ दिया इसको यहां फेज से। अब मेरा सर्किट हो गया कंप्लीट। अब धारा का प्रवाह होगा और लैंप हमारा जलने लगेगा और प्रकाश होगा, ठीक है। अभी प्रकाश नहीं है तो देखिए हमने यहां से सिंगल फेज यानी कि 230 वोल्ट की सप्लाई दिया। 230 वोल्ट की सप्लाई देते ही देखिए इस पोजीशन में तो धारा का प्रवाह होगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये ऑफ है, ये ऑन है। मैंने बताया था कि एक टाइम पे, वन टाइम पे ऑन हो सकता है, दोनों ऑन नहीं हो सकता, वन टाइम पे एक ही ऑन हो सकता है। तो एक ऑन है, सप्लाई हमारी गई, यहाँ गई, यहाँ गई, ये क्रॉस से होता हुआ बाईपास होता हुआ यहाँ आ गई, लेकिन यहाँ पे फिर से हमारा देखिए क्या है, ऑफ है, ये पोजीशन ऑफ है, धारा आगे नहीं जाएगी। अगर हम यहाँ से देखते हैं तो ये देखिए यहाँ आई धारा, यहाँ आई, यहाँ आई, यहाँ आई, और फिर वैसे भी बाहर कहाँ जाएगी, लेकिन फिर भी ये देखिए ऑफ है, तो धारा का प्रवाह किधर से भी नहीं हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, मुझे इससे कंट्रोल करना है। Switch number first, switch number second, switch number third. Switch number first से मुझे कंट्रोल करना है, इस स्विच को ऑन भी करना है, इस स्विच को ऑफ भी करना है। तो कैसे करेंगे, हम क्या किए, इसको ऑन करेंगे। चलिए ऑन कर दिए, ये ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक ऑफ हो गया, ऑन हो गया। अब इसमें देखिए धारा किधर जाएगी, इधर जाएगी। यहाँ ये इंटरमीडिएट से बाईपास होता हुआ धारा कहाँ चला गया, यहाँ चला गया। अब देखिए यहाँ पे भी ऑन है, सप्लाई आई यहाँ, बिल्कुल एकदम मस्त तरीके से जल गया हमारा लैंप, प्रकाश हो गया। इस स्विच को स्विच नंबर फर्स्ट से हमने ऑन कर दिया। यदि ऑफ करना है तो फिर इसकी पोजीशन चेंज कर दो, यानी कि इसको ऑफ कर दो, यहाँ से इस पोजीशन को ऑफ ऑन कर दो, नीचे वाले को ऑफ कर दो, ये लैंप जलना बंद हो जाएगा। इससे हमने देख लिया कि इस स्विच से हमने हमारा कनेक्शन बिल्कुल सही तरीके से हुआ है। पहले वाले स्विच से हम इसको ऑन भी कर रहे हैं, ऑफ भी कर रहे हैं। अब इसको देखिए, इसको भी इसी तरह से, इसको हम क्या करेंगे, दबाएंगे, स्विच को दबाएंगे तो ये हमारा ऑन हो जाएगा, ये वाली पोजीशन हमारी ऑफ हो जाएगी, यानी कि ये एनओ बन जाएगा और ये एनसी बन जाएगी। तो देखिए यहां से क्या होगा, अब यहां से क्या होगा कि यहां अब हम इसको कुछ नहीं करना है, पहले वाले स्थिति में ही अब इसको हम ले आएंगे, ठीक है। तो यहां से धारा गया, देखिए यहां, यहां से होता हुआ यहां सर्किट कंप्लीट होता हुआ फिर लैंप जल गया, यानी कि इससे भी हमने ऑन कर लिया, हमने इससे भी ऑन कर लिया, ऑन कर लिया तो ऑफ भी कर लेंगे, सिंपल सी बात है, जिस तरह से इसमें किए थे। तो switch number first, switch number third से हमने इस लैंप को ऑन ऑफ कर लिया, एक लैंप को दो जगह से कंट्रोल कर लिया। अब देखते हैं इससे कैसे कंट्रोल करते हैं, इससे हम कैसे कंट्रोल करते हैं। इसमें क्या होता है, एक स्विच होता है, ये इंटरमीडिएट एक प्रकार का क्या है, स्विच है।
एक प्रकार का स्विच है। इसमें क्या होता है कि जैसे ही हम बटन को दबाते हैं तो ये वाली जो पोजीशन है ना, ये वाली पोजीशन ऑन हो जाती है। ये वाली पोजीशन ऑन होते ही ये वाली पोजीशन हमारी ऑफ रहती है, ऑफ हो जाती है ऑटोमेटिक, ठीक है ना। तो अब देखिए यहां से क्या होगा, सॉरी सबसे फर्स्ट, सबसे पहले हमारा नीचे वाला पोजीशन ऑन होगा। क्या होगा, नीचे वाला पोजीशन। एक मिनट थोड़ा सा रुक जाइए आप, मैं इसको फिर से आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखिए, अब इसमें इसको हम इंटरमीडिएट स्विच से कैसे ऑन करते हैं और कैसे ऑफ करते हैं इस लैंप को, ठीक है। तो इसके कितने पोजीशन होते हैं, इसके तीन पोजीशन होते हैं। आप किसी भी पोजीशन से, अब जो मैंने आपको बताया था वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और क्रॉस, ये किसी भी पोजीशन से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। यानी कि केवल और केवल इंटरमीडिएट स्विच से ही आप तीन प्रकार से, यानी कि तीन तरह से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसको वर्टिकल में यूज करके, हॉरिजॉन्टल में यूज करके, क्रॉस में यूज करके, ठीक है ना। तीनों तरह से, तीनों पोजीशन में आप इस लैंप को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और switch number third, switch number first से तो आप ऑन ऑफ कर ही रहे हैं। तो ये होता है हमारा एक लैंप को तीन स्थान से नियंत्रित करना। तो आज बस आज का सेशन मेरा यहीं तक है। आप लोग इस डायग्राम को बना लीजिए और इस वीडियो को फटाफट शेयर करिए। उन सभी कमजोर व्यक्ति के पास, उन सभी कमजोर स्टूडेंट के पास पहुंचना चाहिए वीडियो, जो अपने आप को समझते हैं कि Electrician थ्योरी तो मेरे बस का ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए आज हम इतना ही पढ़ेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हमारी और आपकी मुलाकात होगी, तब तक के लिए अलविदा। Okay, thank you very much.